Hello students, class 11 mathematics के लेक्चर नंबर 14 में EX 1.4 के क्वेश्चन रह गए थे 9, 10, 11, 12, उनका देखते हैं सॉल्यूशन और इस एक्सरसाइज को करते हैं कंप्लीट। तो क्वेश्चन नंबर 9 में आपको चार सेट दे रखे हैं ए बी सी डी और आपको डिफरेंस निकालने हैं SETS के 1 से लेकर 12 तक। डिफरेंस क्या होता है वो हम इंट्रो में देख चुके हैं, थोड़ा सा रिपीट करते हैं। देखिए ए सेट आपके पास में मान लो उसका सर्किल है कुछ इस तरह से, ठीक है, और एक दूसरा सेट है बी, उसका सर, सर्किल जो वो क्रॉस कर रहा है ये बी सेट है, ठीक है। तो ए और बी में ये पार्ट जो है वो कॉमन है, दिख रहा है, ये पार्ट कॉमन है। जब भी हम ए माइनस बी निकालते हैं, जब भी हम ए माइनस बी निकालते हैं तो यहाँ जो कॉमन पार्ट है वो हम हटा देंगे, that means जो कॉमन एलिमेंट हैं ए और बी में वो हटा देंगे और बाकी जो ए सेट में बचे हुए हैं वो ए माइनस बी के एलिमेंट होंगे। यानी कि ये जो हिस्सा है ये ए माइनस बी होगा, ठीक है। तो यहाँ मैं अलग से समझाता हूँ, जैसे ये है, ये बी है, तो ये हिस्सा जो है ये सिर्फ ए माइनस बी के एलिमेंट होंगे। तो जब भी ए माइनस बी निकालेंगे तो कॉमन कॉमन एलिमेंट है वो ए सेट में से हटा दो। चलो नंबर वन देखते हैं, ए माइनस बी। तो ए सेट में एलिमेंट है three six nine twelve fifteen eighteen twenty one minus B set में एलिमेंट है four eight twelve sixteen twenty. Common देख लो क्या क्या कॉमन है, वो हमें हटाने ए सेट में से, ठीक है। तो मुझे देखिए बारह कॉमन दिख रहा है दोनों में, और कुछ भी कॉमन नहीं है। यहाँ थ्री सिक्स नाइन सिक्स भी नहीं है, क्योंकि इधर तो ये सम संख्याएं लग रही हैं ना, दो से विभाजित वाली। तो सिक्स बारह एटीन ये तीन ही देखनी है अपन को, उसमें बारह कॉमन है, तो बारह को हटा दो, ठीक है। मैं यहीं कट कर देता हूँ जो कॉमन है ना, ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना रहे। तो three six nine fifteen eighteen twenty one का सेट ए माइनस बी होगा। चलो second number A minus C, तो ए सेट तो है ही three six nine twelve fifteen eighteen twenty one minus C set देखो, सी सेट में एलिमेंट है two four six eight ten twelve fourteen sixteen. A minus C कर रहे हैं तो कॉमन जो है एलिमेंट वो हटा देंगे ए सेट में से। तो सिक्स कॉमन दिख रहा है देखिए यहाँ, फिर नाइन यहाँ तो ये सम संख्याएं लग रही हैं, तो ट्वेल्व देखो, ट्वेल्व कॉमन है, हाँ जी, एटीन एटीन नहीं है इसमें, तो बस इतना ही है। तो बाकी जो बच गए सेट में three nine fifteen eighteen twenty one, उनका सेट ए माइनस सी हो गया। थर्ड नंबर देखो बच्चों, ए माइनस डी, तो ए सेट तो है ही three six nine twelve fifteen eighteen twenty one, और डी सेट देखो क्या है, डी सेट में एलिमेंट है फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी। चलो कॉमन देखते हैं, तो फाइव नहीं है, टेन भी नहीं है, फिफ्टीन कॉमन है वो हटा दो, ट्वेंटी, ट्वेंटी भी नहीं है यहाँ पे, तो three six nine twelve eighteen twenty one ये एलिमेंट हो जाएंगे ए माइनस डी में। फोर नंबर देखो बच्चों, बी माइनस ए निकालना इस बार। बी सेट क्या है, four eight twelve sixteen twenty minus A, A set है three six nine twelve fifteen eighteen twenty one. B minus A निकाल रहे हैं तो दोनों में जो कॉमन है वो हटा देंगे बी सेट में से, तो बारह कॉमन था बी और ए में, वो हटा दो बी सेट में से, बाकी जो बच गया फोर एट सिक्सटीन ट्वेंटी, ये बी माइनस ए होगा। ओके, फाइव नंबर देखो बच्चों, फाइव नंबर में सी माइनस ए नहीं पूछ रहा है, तो यही अब डायरेक्ट बता देता हूँ आपको, ठीक है, अब पता चल गया होगा आपको, कॉमन देखने अपन को। तो सी और ए में कॉमन क्या क्या है, टू नहीं है, फोर नहीं है, सिक्स है, ठीक है। सी माइनस ए कर रहे हैं तो सी के एलिमेंट होंगे, सिर्फ सी के, है ना, कॉमन नहीं होंगे, सिर्फ सी के। तो सिक्स हटा दिया अपन ने सी में से, टू फोर तो आएगा ही, सी के एलिमेंट देखो टू फोर आ गया, सिक्स कॉमन है दोनों में ए और सी में, हटा दिया। एट कॉमन नहीं है, एट लिख लिया, ठीक है। टेन कॉमन नहीं है, टेन लिख लिया। ट्वेल्व कॉमन दिख रहा है मुझे दोनों में, देखिए ट्वेल्व ट्वेल्व, फोर्टीन नहीं है, फोर्टीन लिख लिया, सिक्सटीन भी नहीं है, वो भी लिख लिया, ठीक है। अभी मैं डायरेक्ट ही कर रहा हूँ, आप पूरा लिख लेना, ठीक है। फिर six number D minus A, D और ए में कॉमन क्या है, डी में फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, ए में फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी में से सिर्फ फिफ्टीन आ रहा है, ठीक है। तो डी माइनस ए कर रहे हैं तो फिफ्टीन हटा दो डी में से, तो फाइव टेन ट्वेंटी उसका सेट डी माइनस ए हो गया, ठीक है। सेवन नंबर देखो बच्चों, सेवन नंबर में बी माइनस डी, बी और डी में कॉमन क्या है, देखो फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, यहाँ फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी है सिर्फ, है ना, तो ट्वेंटी कॉमन है दोनों में, बी और डी में। हम बी पहले ले रहे हैं ना, तो बी में से ट्वेंटी को हटाना है, ओके, हाँ जी। तो फोर एट बी के एलिमेंट देखो फोर एट ट्वेल्व सिक्सटीन, जो सिर्फ बी के हैं, है ना। बी माइनस डी का मीनिंग है जो सिर्फ बी के हैं, डी के नहीं होने चाहिए यहाँ पर, तो सिर्फ बी के ही हैं। देखो अगर मैंने ट्वेंटी लिख दिया जो कॉमन है दोनों में, तो वो डी का भी तो हो गया ना, तो वो नहीं होना चाहिए। एट नंबर देखो, एट नंबर में बी, एट नंबर तो ये था ही, माफ़ कीजिए थोड़ी सी मैंने B minus D eight number पहले कर दिया, कोई बात नहीं। चलो ये सेवन नंबर देख लेते हैं यहाँ पे।
सेवन नंबर देखो, सेवन नंबर में बी माइनस सी है, ठीक है, बी और सी में कॉमन देखो, बी और सी में कॉमन फोर कॉमन है, एट कॉमन है, बारह कॉमन है, सोलह कॉमन है, ट्वेंटी नहीं है बस। तो जो बी में बचा वो ट्वेंटी बचा जो कॉमन नहीं है, तो बी माइनस सी करें तो बी का ही होना चाहिए। ओके, एट नंबर हो गया। नाइन नंबर देखो, नाइन नंबर में C minus B, C minus B, तो सी में सिर्फ सी में होना चाहिए, ठीक है। बी और सी में कॉमन फोर एट ट्वेल्व सिक्सटीन है ना, फोर एट ट्वेल्व सिक्सटीन, तो बाकी जो बच गया वो देखो टू सिक्स टेन फोर्टीन, ये सी में बच गया सिर्फ, ठीक है। देखिए बी और सी में फोर कॉमन है, मैंने फोर हटा दिया सी में से, टू तो आएगा, फिर सिक्स आ गया जो कॉमन नहीं है, फिर एट कॉमन था, फिर टेन ले लिया मैंने, और फिर फोर्टीन कॉमन नहीं था वो ले लिया, आगे सिक्सटीन कॉमन था वो हटा दिया। Ten number D minus B, तो डी और बी में कॉमन देखो, डी और बी में कॉमन ट्वेंटी है सिर्फ, तो ट्वेंटी हटा दो डी सेट में से, तो फाइव टेन फिफ्टीन सिर्फ डी में से होने चाहिए एलिमेंट, ठीक है, डी के एलिमेंट होने चाहिए, तो डी के हैं, बी के नहीं होने चाहिए, बी का कोई नहीं है। Okay, eleven number, eleven number C minus D, एकदम आसान है सी माइनस डी निकालना। सी और डी में कॉमन देख लो, फाइव नहीं है सी में, टेन तो टू फोर सिक्स एट, फिर टेन कॉमन है, फिर ट्वेल्व, फिर फोर्टीन सिक्सटीन, सारे आ जाएंगे, बाकी सिर्फ टेन कॉमन दिख रहा है मुझे सी और डी में, तो सी माइनस डी कर रहे थे तो सिर्फ डी, सिर्फ सी के होने चाहिए, डी वाले जो है कॉमन वो हटा दिया हमने, वो फिर टेन था वो हटा दिया। ट्वेल्व नंबर देखो, ट्वेल्व नंबर में डी माइनस सी, तो डी और सी में तो सिर्फ टेन कॉमन था, यहीं देखा अपन ने टेन कॉमन था वो हटा दो डी में से, तो फाइव फिफ्टीन ट्वेंटी, ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर टेन, इफ यदि एक्स सेट है और वाई सेट है तो आपको ये तीन वैल्यूज फाइंड करनी है। ओके, एक्स सेट डिफाइन है यहाँ पे ए बी सी डी से, और वाई सेट डिफाइन है यहाँ पे एफ बी डी जी से। सबसे पहले नंबर वन में एक्स माइनस वाई, ठीक है, एक्स और वाई में कॉमन देख लो, वो हटा देंगे एक्स में से, तो कॉमन मुझे बी दिख रहा है एक तो, और एक डी दिख रहा है, बी और डी हटा दो, ए और सी बच जाएगा एक्स में, जो सिर्फ एक्स के हैं। एक्स माइनस वाई का मीनिंग है जो सिर्फ एक्स के हैं, वाई के नहीं।
है ना। तो कॉमन हटा दिए अपन ने, बी और डी हटा दिए, ए और सी सिर्फ एक्स के हैं, ठीक है। अगर मैं बी लिखता डी लिखता वो वाई के भी हो जाते तो गलत हो जाता। सेकेंड नंबर देखो, सेकेंड नंबर में वाई माइनस एक्स जो सिर्फ वाई के हैं, तो कॉमन क्या है, बी और डी, वो हटा दो तो एफ और जी बच जाएगा वाई में, ठीक है। वाई माइनस एक्स का ही मीनिंग है। थर्ड नंबर वो X intersection Y, that means जो दोनों में है, ठीक है, तो वो बी और डी है, तो बी और डी का सेट। नेक्स्ट देखो बच्चों question number 11, if R is a set of real numbers, R वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है और क्यू परिमेय संख्याओं का रेशनल नंबर का सेट है, तो कह रहा है आर माइनस क्यू क्या होगा, what is R minus Q. देखो बच्चों, आर रियल नंबर जो होती हैं उसमें दो सेट होते हैं, एक तो परिमेय संख्याएं क्यू और दूसरी होती है अपरिमेय संख्याएं इरेशनल नंबर, ठीक है ना, इरेशनल नंबर्स। तो हम अगर आर माइनस क्यू करेंगे तो इसका मीनिंग क्या होता है कि आर में से क्यू के एलिमेंट हटा दो, ठीक है। तो आर में से क्यू को हटा दिया मैंने तो क्या बचा, इरेशनल नंबर बची। तो आर माइनस क्यू क्या होगा, आर माइनस क्यू अपरिमेय संख्याओं का समुच्चय होगा, the set of irrational numbers, अपरिमेय संख्याओं का समुच्चय। ओके, नेक्स्ट देखो एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है 12 नंबर, बताइए कि निम्नलिखित कथनों में से प्रत्येक सत्य है या असत्य, अपने उत्तर का औचित्य भी दीजिए। जस्टिफाई करना है और चेक करना है कि ट्रू है या फॉल्स है। तो नंबर 1 देखिए, यहाँ दो सेट आपको दे रखे हैं और ये कह रहा है 2 3 4 5, ये एक सेट है, ठीक है, और दूसरा सेट है 3 6 का, ठीक है। कह रहा है ये असंयुक्त समुच्चय हैं, डिसजॉइंट SETS हैं। तो क्या ये डिसजॉइंट SETS हैं? कब होता है डिसजॉइंट? जब इन दोनों में कुछ भी कॉमन ना हो, ठीक है। तो मुझे देखिए 3 कॉमन दिख रहा है साफ साफ, दोनों में 3 कॉमन है, है ना। तो अपन बोलेंगे असत्य है, असत्य है, ठीक है, इट इज फॉल्स। क्योंकि, क्यों है सत्य? क्योंकि 2 3 4 5 इंटरसेक्शन 3 6, इन दोनों का इंटरसेक्शन जो है वो 5 होना चाहिए था, लेकिन नहीं है 5, वो 3 का सेट आ रहा है, दोनों में 3 कॉमन आ रहा है। ओके, सेकेंड नंबर सेट दे रखा है ए ई आई ओ यू, दूसरा सेट दे रखा है ए बी सी डी। ओके, कह रहा है असंयुक्त समुच्चय हैं, डिसजॉइंट SETS हैं, सत्य है या असत्य बताइए। तो ये असत्य है। क्यों है असत्य बच्चों? Why it is false? Because, क्योंकि इन दोनों का इंटरसेक्शन अगर मैं करता हूँ ए ई आई ओ यू और साथ में इसका intersection A B C D के साथ। तो मुझे साफ साफ दिख रहा है ए जो दोनों में वोवल्स है ना, ए कॉमन है, तो ए का सेट होगा यहाँ पे। और होना क्या चाहिए था डिसजॉइंट के लिए, फाइव होना चाहिए था। नेक्स्ट देखो बच्चों थर्ड नंबर, थर्ड नंबर में सेट दे रखा है टू सिक्स टेन फोर्टीन तथा थ्री सेवन इलेवन फिफ्टीन का दूसरा सेट है। असंयुक्त समुच्चय है क्या ये? असंयुक्त समुच्चय हैं, तो देखिए है कि नहीं, दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं होना चाहिए। देखिए इसमें सम है सारी संख्याएं और यहाँ विषम है, थ्री सेवन इलेवन फिफ्टीन सब विषम है, तो ये तो सत्य है, सम और विषम में कुछ भी कॉमन नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ फाइव आएगा इन दोनों का इंटरसेक्शन, क्योंकि two six ten fourteen intersection three seven eleven fifteen आ रहा है, फाइव रिक्त समुच्चय आ रहा है। ओके, फोर नंबर देखो, टू सिक्स टेन तथा थ्री सेवन इलेवन असंयुक्त हैं, असंयुक्त समुच्चय हैं। हाँ जी, ये असंयुक्त समुच्चय सत्य है क्योंकि कुछ भी कॉमन नहीं है, है ना, क्योंकि two six ten intersection three seven eleven दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, फाइव आ रहा है। बस ये आपका आंसर हो गया। ओके बच्चों, तो क्वेश्चन नाइन टेन इलेवन और ट्वेल्व का सॉल्यूशन हो गया कंप्लीट और एक्सरसाइज 1.4 भी कंप्लीट। पीछे के लेक्चर्स या आगे के लेक्चर्स बाद में देख रहे हो अगर इस लेक्चर को आप, तो वो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लेलिस्ट लिंक, तो प्लेलिस्ट लिंक से ही देखें ताकि कोई भी लेक्चर मिस ना हो। ओके, वरना आप लोगों को आप ढूंढते रह जाओगे, मिलेगा नहीं, ठीक है। तो बस लेक्चर मिस ना करें और हर एक लेक्चर को ज़रूर देखें, पूरा देखें, हर एक कंसेप्ट को समझने का प्रयास करें। मैं पॉइंट टू पॉइंट चलता हूँ और हर एक पॉइंट जो आपके लिए नेसेसरी है, है ना, उसको ज़रूर बताता हूँ। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक वीडियो को करना मत भूलिएगा और एक प्यारा सा कमेंट तो बनता है। Thank you, जय हिंद।